उत्राखन के वीडियो सिरिस में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको भारत के सबसे पवित्र तिर्थस्तलों में से एक रिशिकेश की सेर करवाएंगे। आज का हमारा सफर होगा अर्विंद और शिवपांडी जी के साथ। और मैं हूँ आपका होस्ट जयन्त विलाइक कर। रिशिकेश इमालाई का प्रवेश द्वार भी कहलाता है। यहाँ पर गंगा परबत मालाव को पीछे छोड़ समतल धरातल की और आगे बढ़ती है। रिशिकेश अपने योग सेंटर्स, आश्रम और मंदिरों के लिए मशूर है। यहाँ आप बंजी जंपिंग, रिवर राफ्टिंग जैसे स्पोर्ट्स का मजा ले सकते हैं। रिशिकेश हरिद्वार से 25 किलोमेटर उत्तर में तथा 13-43 किलोमेटर की दूरी पर है। ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें और सब्सक्राइब कीजिएगा। रिशिकेश में सबसे पहले हम त्रेविनी घाट पर गए। कहा जाता है कि इस थान पर हिंदु धर्म की तीन प्रमुक नदिया गंगा, यमुना और सरस्वती का संगाम होता है। यहाँ पर शिव पार्वती जी की भी मुर्थिया है और भगवान शंकर के जटाओं से प्रकट होती गंगा नदी भी दिखाई देती है। इसी स्थान पर गंगा नदी दाई और मुर्थि है। पहाड़ों में से बहते आने वले गंगा नदी का नजारा बहुत ही खूब सुरत होता है। हिमालय की पहाडिया और प्राकृतिक संदर्यता से ही इस धर्मिक्सान से बहती गंगा नदी रिशिकेश को अतुल्य बनाती है यहां स्नान करने का यह एक प्रमुग घाट है जहां प्रातर काल में अनेक श्रद्धालों पवित्र गंगा नदी में डुपकी लगाते है यहां गंगा का पानी बहुत स्वच्छ और प्रदुशन मुक्त है घाट पर कुछ ना कुछ धार्मिक कारेक्रम चलते ही रहते है यहां शांग को होने वाली आरती का नजारा बहुत आकरशक होता है त्रिवेनी घाट के पास ही भरत मंदिर को भी आप भेट दे सकते है यह रिशिकेश का सबसे प्राचिन मंदिर है जिसे बारवी सताब्दी में आदी गुरु शंकर आचार्य जी ने बनाये था रिशिकेश नगरपाली का अतिकरमन हटाने में जोरो शोरो से लगी हुई है त्रिवेनी घाट के सामने यह है पुजा सामक्री की दुकाने थोड़ी देर तक हम लोग बाजार में घुमें क्योंन अब थोड़ी पेट पुजा की जाए यहाँ पर एक पुराने हवेली है रिशिकेश में आपको विदेशी सैलाने भी बड़ी संख्या में दिखाई देते है सन 1960 की दशक में इंगलेंड का प्रसिद्ध बैंड बीटल्स रिशिकेश के पास योग का अध्यान करने के लिए आये थे तभी से राजाजी नैशनल पार्क में बीटल्स की नाम पर आश्रम प्रस्थाफित है अब हम लक्षमन जूला देखने जा रहे है सामने इस्राइल से आयोए यात्री दिखाई दे रहे है गंगा नदी के एक किनारे से दुसरा किनारा जोडता यह जूला नगर की विशिष्ट पहचान है कहा जाता है कि गंगा नदी को पार करने के लिए लक्षमन जी ने इस्थान पर जूट का जूला बनाया था इसका 1949 में पुनर निर्मान किया गया था ये एक सस्पेंशन ब्रीज है ये जूला शिवानंद और स्वर्ग आश्रम के बीच बना है इसी लिए इसे शिवानंद जूला के नाम से भी जाना जाता है सामने जो बड़ी इमारत दिखाई देती है वे कैलाश निकेतन मंदिर है इसे तेरा मंजिला मंदिर के नाम से भी जाना जाता है जुले पर खड़े होकर आसपास के खूबसूरत नजारे का आनन लिया जा सकता है जुले के बीचों बीच पहुशने पर आपको जुला हिलता हुआ प्रतित होता है इस मंदिर में सभी देवी देवताओं की मुर्थिया स्तापित है यहां तेरिवी मंदिल पर जाने के लिए मंदिर के गोल गोल चकर लगाते सभी देवताओं की दर्शन लेते हुए जाना होता है थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ती है लेकिन उपर से लक्षमन जुले और सुर्यास्थ का बहुत ही सुन्दर नजारा दिखाई देता है इस भक्ति भाव से भरे वातावरों को हम शब्दों में बया नहीं कर सकते आप रोजमर्रा के जीवन के चिन्ताओं को भूल कर एक अलग ही आनन्द की दुनिया में खो जाते है इसी मंदिर के निचले हिस्से में घाट पर गंगा जी की आर्थी होती है नदी पातर से ही हमने पवित्र गंगा माता जी की आर्थी का आनन्द उठाया हिमाले की निचली पहाडियों और प्राकृतिक सुंदर्ता से घिरे इस धर्मिक स्थान से बहती गंगा नदी इसे अतुल्य बनाती है रिशी केश को केदारनाथ, बद्रिनाथ, गंगोत्री और यमोनोत्री का प्रवेश द्वार भी माना जाता है कहा जाता है के समुद्र मंथन के दोरान निकला विश शिव जी ने इसी स्थान पर पिया था ये भी कहा जाता है के रिशी रैभ्य ने यहां इश्वर के दर्शन के लिए कठोर तपस्या की थी उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान रिशी केश के रूप में प्रकट हुए तब ही से इस स्थान को रिशी केश की नाम से जाना जाता है कहा जाता है कि इस स्थान पर ध्यान लगाने से मोक्ष प्राप्थ होता है सामने राम जुला दिखाई दे रहा है लक्षमन जुले की तर्ज पर ही ये जुला बना है ये पुल गंगा नदी पार करने में उप्योग में लाय जाता है इस जुले का इस्तमाल पदचारियों एवं दुपईया वाहनों के लिए होता है विदेशी परेटक भी यहां अध्यात्मिक सुख की चाहत में नियमित रूप से आते है रिशिकेश को योगा कैपिटल आफ दे वर्ल्ड के नाम से भी जाना जाता है यहां बहुत सारे योग सेंटर्स है यहां के कुछ आश्रम में योग की विद्या मुथ में सिखाई जाती है रामजूला पार करते ही गीता भवन है यहां रामायन और महाभारत के चितरों से सजी दीवारे इस स्थान को आकरशक बनाती है तिर्थयात्रियों के ठहरने के लिए यहां सेकडों कम रहे है रिशिकेश में आप आए है तो 22 किलोमेटर के दूरी पर 3000 साल पुरानी विशिष्ट गुफा जो की बद्रिनाथ केदारनाथ मार्क पर स्थित है उसे भी आप भेट दे सकते है निलकंठ महादेव मंदिर लगभग 5500 फिट की उचाई पर स्वर्ग आश्रम की पहाडी की चोटी पर निलकंठ महादेव मंदिर स्थित है कहा जाता है कि भगवान शिव ने इस्थान पर समुद्र मंतर से निकला विश ग्रहन किया था विश्पान के उपरांथ विश के प्रभाव से उनका गला निला पड़ा था और उन्हें निलकंठ के नाम से जाना गया योगा के साथ साथ रिशिकेश अपने आयरुवेदिक उप्चारपदिती के लिए भी जाना जाता है हमारा रिशिकेश का सफर यहीं समाप्त होता है हम आशा करते हैं कि आपको ये विडियो जरूर पसंद आया होगा हम भारत के और भी धार्मिक और परियतक स्थलो को भी भेट देंगे अगर आप हमारे नए विडियो मिस नहीं करना चाते तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजएगा ये प्रक्रिया एकदम निश्चुल का है अगर ये विडियो देखके आपको खुशी होती है तो अपने मित्र जनो और परिवार के अन्यसदस्य को भी ये जरूर दिखाए कमेंट बॉक्स में आप हमें बताए कि आप हमारे आने वाले विडियो में कौन-कौन सी परियतक और तिर्थ शित्रत देखने की आशा रखते है जय गंगा मया